नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel में rahul tech trader channel में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं गैप gap opening, हम किस तरह से मार्केट को देखेंगे, किस तरह से मार्केट को रीड करेंगे। आज देखिए मार्केट ने किया क्या है। मार्केट आज 400 पॉइंट gap up open हुआ और जहां गैप ओपन हुआ है वहां पे एक देखिए रेजिस्टेंस पहले एक वीक से ज़्यादा का मतलब कि एक सेकेंड, ये अपन ने यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन लगा दी, ठीक। इसके बाद मार्केट देखिए यहाँ पे किया क्या है, पैटर्न कौन सा बनाया है। यहाँ पे मार्केट का पैटर्न समझिएगा। देखिए मार्केट यहाँ से ये मार्केट चलते हुए आ रहा है, यहाँ पे गया, यहाँ पे इसका रेजिस्टेंस एरिया है, ये इस यहाँ पे टाइम बिता रहा है। यहाँ पे जैसे इसने इस हाई को टेस्ट किया और इसके बाद ये फिर डाउनफॉल दिया। देखिए एक ये भी ट्रेंड लाइन है, ये एक सपोर्ट जोन का काम करेगी, ये, ये इसका एक सपोर्ट जोन है जो कि मार्केट जब भी यहाँ पे आ रहा है, मार्केट बाउंस बैक हुआ, यहाँ पे आया मार्केट बाउंस बैक हुआ, यहाँ पे आया मार्केट बाउंस बैक मिला, और यहाँ पास से भी देखिए मार्केट बाउंस बैक गया। मार्केट यहाँ ऊपर हाई को टच किया, इसके बाद से मार्केट में वीक हो सकता है। इसको अपन 15 मिनट में कर लेते हैं। एक सेकंड, इसको कुछ चीज़ें हटा देता हूँ जो कि बातें कुछ अच्छी समझ में आए आपकी। आप बताइएगा कि आपने मार्केट में आज क्या देखा। ये देखिए इसने अपने 15 मिनट की कैंडल बनाई। 15 मिनट की कैंडल बनाने के बाद देखिए मार्केट कर क्या रहा है। मार्केट अपने ये हाई बनाया, 15 मिनट की कैंडल, जैसे ही इसने 15 मिनट की कैंडल ब्रेक किया, आपको दिख रहा होगा कि मार्केट बहुत मतलब मूव बहुत छोटा है, लेकिन ये जो छोटी छोटी कैंडलें हैं ये सौ सौ पॉइंट की कैंडलें हैं। यहाँ पे काफ़ी टाइम मार्केट ने देखिए एकदम मूव दिया है, एकदम मूव। और यहाँ पे इसका ये सपोर्ट जोन है, ये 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 आपका ये एक सपोर्ट जोन है जहाँ पास से मार्केट आ सकता है यहाँ तक। अभी देखिए अभी टाइम बिता रहा है, लाइव मार्केट चल रहा है। इसके बाद जैसे यहाँ पे इसने इसको ब्रेक किया, इसने एकदम एक फॉल एक, एकदम, अब इसको थोड़ा और छोटा कर लेता हूँ जो कि आप लोगों को बातें एकदम ध्यान से समझ में आए। ये देखिए यहाँ पर से इसने फाइव मिनट में कैंडल कर देता हूँ और क्लियर कट आपको समझ में आएगा कि आज हमने नौ सत्रह पे ट्रेड क्यों लिया था। ये देखिए, अब आप लोग को ये यहाँ पे समझ में आएगा, एक सेकेंड, कि मार्केट डाउन गया क्यों। ये फाइव मिनट की कैंडल है, इस फाइव मिनट की कैंडल बनने के बाद इसने इस फाइव मिनट की कैंडल को ब्रेक ही नहीं किया। ऊपर साइड देखिएगा, जहाँ पे इसने क्लोज किया फाइव मिनट की कैंडल की हाई के बाद जैसे उसने क्लोज किया, इसके बाद एक कैंडल बनी, उस कैंडल के बाद उसने उस कैंडल की हाई को नहीं ब्रेक किया। आपकी एंट्री यहाँ पे बनेगी, ये यहाँ पे नहीं, थोड़ा इसके ऊपर आपकी एंट्री बनेगी। एक सेकेंड, आपकी एंट्री आपकी एंट्री यहाँ पे बनेगी, यहाँ पे आपकी एंट्री बनेगी और यहाँ पे आप आप एंट्री लेंगे तो आपका पहला टारगेट ये निकल के आएगा, ठीक। आप ये मूव तो आप पकड़ चुके हो, ठीक, पहला मूव, ठीक। आप यहाँ पे मान लीजिए आप अगर यहाँ पे मैं अगर सौ क्वांटिटी करने वाला हूँ तो यहाँ पे मैं सौ क्वांटिटी करूँगा ट्रेड, लेकिन ये जो मूव है इसने अपना जाके 20 से 25 मिनट अपना टाइम बिताया है। जैसे इसने इसको ब्रेक किया, यहाँ पर जैसे ही इसने फिर से ब्रेक किया, यहाँ पे आपको फिर से 80 पॉइंट मूव मिल गया, क्योंकि आज मार्केट वीक है। जैसे इसने फाइव मिनट की कैंडल को फिर से ब्रेक किया, क्योंकि आपका पहला ट्रेड जो बन रहा था तो फाइव मिनट की कैंडल का लो था, क्योंकि ये कैंडल काफ़ी लंबी थी, ये जो विग है इसकी काफ़ी लो लगाया था, तो आपको पहला मूव तो ये मिल गया। सेकेंड मूव आप इसको पकड़ने के लिए आएंगे, अगर आप पकड़ सकते हैं तो ही, बाकी आपको जो भी मूव मिल चुका है। फिर अब मैं यहाँ पे सौ क्वान्टिटी अगर करने वाला था तो मैं यहाँ पे सिर्फ पच्चीस क्वान्टिटी ट्रेड करूंगा, क्योंकि मेरे जो भी प्रॉफिट कर लिया है उसका मैं कुछ परसेंट अब मैं लॉस ले सकता हूँ, और इसका एसएल होगा इसकी जो हाई, इसकी जो बिग का हाई है उसका हम लोग एसएल लेके चलेंगे। इसके बाद 80 पॉइंट आपने यहाँ पे पा लिया है। इसके बाद आपको मार्केट में कोई दिक्कत नहीं, दो दो ट्रेड आपके प्रॉफिटेबल ट्रेड हो चुके हैं। फिर आपको ट्रेड नहीं करना है, आपको सिर्फ ट्रेड देखना है कि मार्केट अब कर क्या रहा है। फिर देखिए यहाँ पर से फिर इसने ऊपर की साइड रजिस्टेंस लिया, टाइम बिताया। फिर यहाँ पे जो छोटी छोटी ये जो बड़ी बड़ी कैंडलें दिख रही हैं आपको, ये 80 पॉइंट सौ सौ पॉइंट की कैंडलें हैं, ये सौ सौ पॉइंट की। अभी मैं एक मिनट की करूंगा, आप उसमें देखिएगा, क्योंकि एक मिनट में ट्रेड नहीं लेते हैं, लेकिन आप देख सकते हैं किस टाइप से मूव किया है। यहाँ पे आने के बाद देखिए अब यहाँ पे अभी चल रहा है मार्केट, अभी इसने यहाँ पे जो इसका रेजिस्टेंस एरिया है अगर इसको निकालता है तो एक मूव मिल सकता है फिर से यहाँ तक के लिए। अब देखिए ये कैंडल ऊपर क्लोज कर पाती है या नहीं कर पाती है, क्योंकि यहाँ पे जो तीन कैंडलें हैं, ये जो तीन कैंडलें हैं ये ऊपर नहीं क्लोज की हैं, मतलब ऊपर साइड हैं लेकिन इसके हाई के ही पास हैं। ये देखिए कैंडल भी ऊपर की ओर जा रही है। अभी मैं इसको एक मिनट पे कर लेता हूँ जो कि आपको क्लियर कट बातें समझ में आए।
ये देखिए, ये मैंने कर लिया एक मिनट पे, रुक लीजिए थोड़ी चीज़ों को हटा दूँ। ये देखिए, अब आप लोग को एक मिनट में क्लियर कट समझ में आएगा कि मैं ये सब चीज़ें बता क्यों रहा हूँ, क्यों हो रहा है, आप लोग को ये सब बातें पता चलेंगी। यहाँ पे अपन जो करते हैं, एक सेकेंड, वीडियो पूरी देखिएगा। ये देखिए फा-, फाइव जो एक मिनट की कैंडल है उसका हाई देखिए, ये उसका लो है एक मिनट की कैंडल का। यहाँ पे इसने जैसे ही इस कैंडल को आप यहाँ पे, पहला ट्रेड मेरा यहाँ पे था, इसका मैंने जो भी पॉइंट यहाँ पे देखिएगा आप अड़तालीस हज़ार पंद्रह और यहाँ जाके अड़तालीस हज़ार एक सौ छियालीस, मतलब ये जो छोटा सा आपको मूव दिख रहा है ये 140 पॉइंट का मूव है। ये कैंडल की मेरा यहाँ पे मैं जो ट्रेड लिया था, मेरा ट्रेड यहाँ पे बन रहा था, यहाँ पे मैंने ट्रेड लिया और ट्रेड का मैं एग्जिट यहाँ पे किया था, यहाँ पे ये मैंने एग्जिट किया था, जिसमें मेरा थोड़ा बहुत जो भी प्रॉफिट हुआ हो गया। फिर जो सेकेंड एंट्री ली, जो मैंने सेकेंड एंट्री ली वो यहाँ पे एंट्री ली थी, वो ये, ये वाले एरिया के पास। और यहाँ पे एंट्री मैं क्यों लिया ये मैं आपको लोग को बताता हूँ, क्योंकि इसने जो एक मिनट की कैंडल को जहाँ पे क्लोज किया है, एक मिनट की कैंडल जहाँ पे ओपन हुई उसके बाद जहाँ पे क्लोज हुआ, यहाँ पास जो है ये देखिए, यहाँ पास जो है इसने इस कैंडल के लो को जब ब्रेक किया तो मैं यहाँ पे इसकी जो ऐड किया यहाँ पे लिया। यहाँ पे मैं 100 क्वांटिटी करने वाला था तो मैं यहाँ पास अपना किया था 80 क्वांटिटी। अब मेरा जो भी प्रॉफिट हुआ है उससे मैं 10% का लॉस लेके यहाँ पे आऊँगा। अगर मैं यहाँ पे 1 लाख रुपए लगाया और जो मैं 1 लाख में क्या हुआ, मेरा 10,000 का स्टॉप लॉस था कि मतलब मैं 10,000 मेरा चला जाए कोई दिक्कत नहीं, मैं 90,000 अपना घर लेके ही जाऊँगा। इसके बाद मेरा जो भी प्रॉफिट हो गया, अब उसमें से अगर मेरा 10,000 का ही प्रॉफिट हुआ है तो मैं यहाँ पास 1,000 का लॉस ले ले सकता हूँ। एस एल जो होगा, एस एल, एस एल में आपको ये रखना पड़ेगा। यहाँ पास जैसे ही आप निकलेंगे आप यहाँ तक आएंगे, देखिए ये वाला वन वे मूव मिला यहाँ तक, आप यहाँ भी निकल, ये जो आपकी फाइव एक मिनट की कैंडल है उसका लो यहाँ पे आप निकल सकते थे, लेकिन ठीक है आप यहाँ भी निकलेंगे तो आपका जो मूव मिलेगा, यहाँ पे आपने एंट्री ली, अड़तालीस हज़ार नब्बे, और वहाँ से जो ये मूव मिला, ये मूव मिला सैंतालीस हज़ार नौ सौ छियालीस का, अड़तालीस हज़ार नब्बे था, जाके आपको एक सौ, एक सौ तीस पॉइंट का मूव है। दिखने में कितना छोटा लग रहा है। इसके बाद आपका सेकंड मूव, आप यहाँ पे अगर उस मूव को पकड़ पाए ठीक है। इसके बाद यहाँ पे क्या हुआ, इसके बाद इसने इस रेंज पे आ गया, ये रेंज, इस रेंज पे आ गया। यहाँ पे आपको देखना है कि ये कर क्या रहा है, आपको एंट्री नहीं लेना है फिर, क्योंकि आपका जो भी प्रॉफिट हो गया है, दो बार प्रॉफिट हो गया, कोई दिक्कत नहीं। अब आपको अब और कमीशन लेना है, आप जितने भी आप क्वांटिटी कम करेंगे। अब मैं अगर इधर ट्रेड करूँगा तो मैं सिर्फ मतलब जब अगर सौ करने वाला था तो बीस, बीस क्वांटिटी ही करूँगा, बीस से ज़्यादा करूँगा ही नहीं। इसके बाद यहाँ पास देखिए एक डोजी कैंडल बनी यहाँ पे, ठीक ये वाली जो यहाँ पे कैंडल बनी है वो डोजी कैंडल बनी है। इसके बाद से आप यहाँ पे भी अगर मान लीजिए आप यहाँ पे डोजी कैंडल पे, मैं कैंडल स्टिक पे ट्रेड जरूर लेता हूँ क्योंकि मैं उसे नहीं छोड़ सकता। मेरा एसएल होता तो यहाँ पे होता और मैंने उस पर ट्रेड लिया था, क्योंकि जो ये यहाँ पे था, इसने यहाँ पे जो टाइम बिताया था, ये, ये यहाँ पे इस कैंडल के पास मैं फिर से एंट्री करूँगा। इसके बाद से जो मेरा वन वे मूव मिला, मैं यहाँ पे मेरी क्या थी कि मैं यहाँ पे पाँच हज़ार का स्टॉप लॉस लेके यहाँ पे जो इस कैंडल का हाई है, ये कैंडल का जो हाई है वो मेरा स्टॉप लॉस था। यहाँ पे मेरी और जो कैंडल का लो है यहाँ पे मेरी एंट्री थी। इसके बाद से देखिए वन वे मूव मिला और यहाँ पे ये देखिए एक ट्रेंड लाइन कर लीजिए, फिर यहाँ तक मेरा ये मूव मिला, ये यहाँ पे एक ये हो गया, टाइम बिता रहा है मार्केट, रेंज में हो गया, ठीक है। आप इसके बाद से आप मूव को पकड़ना ही नहीं है। इसके बाद यहाँ पे जब मैंने इस यहाँ पे एंट्री ली अड़तालीस हज़ार नौ पे, पुट साइड की मैंने पोजीशन बनाई और यहाँ पे जैसे मैंने पुट साइड की पोजीशन बनाई अड़तालीस हज़ार नौ पे, यहाँ से market direct one way move है। आपको एक मिनट की कैंडलें जो दिख रही हैं चालीस चालीस पॉइंट की कैंडलें, एक मिनट की कैंडलें चालीस चालीस पॉइंट की हैं। यहाँ पे ये आया फिर अड़तालीस हज़ार नौ से सैंतालीस हज़ार आठ सौ तीस, नौ से मतलब आपको एक सौ अस्सी पॉइंट का मूव मिल रहा है, मतलब दो सौ पॉइंट। फिर भी आप दो सौ पॉइंट से नहीं तो पर एक सौ साठ पॉइंट हाई तो यहाँ तक लगाया, पर आप एक सौ साठ तक तो ले सकते हैं। एक सौ साठ पॉइंट के यहाँ पे मूव मिल गया है। इसके बाद मेरे को मार्केट में आना ही नहीं है, सिर्फ मैं मार्केट को देखता रहा। इसके बाद यहाँ पे देखिए मैं पूरा मार्केट को देखता रहा, फिर इसके बाद से मेरी मैं एंट्री सेकंड एंट्री कोई बनाया ही नहीं। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे पूरा ये मार्केट जो है साइड वेज हो गया, ये अपना एक जोन हो गया जिसके अंदर मार्केट पूरा अपना टाइम बिता रहा है।
एक आपको मूव मिल सकता था कि ये वाला मूव, ये यहाँ पे जैसे ही इसने इस, इस कैंडल के जो लो है इसको ब्रेक किया है, आप यहाँ पे एक ट्रेड ले सकते हैं, मैंने नहीं लिया क्योंकि मेरा पहले ही प्रॉफिट हो गया था। मैं इसके बाद जो है कि ये जो टाइम था ये दस बावन पे मैं साढ़े दस बजे तक मार्केट में ट्रेड किया, वो किया, इसके बाद से मैं निकल गया, मैं देखता रहा, फिर मैं नहाने चला गया। यहाँ पे देखिए अगर आप यहाँ पे एंट्री भी लिए होते, क्योंकि यहाँ पे देखिए इसने इसको जैसे ही ब्रेक किया, एक मिनट की कैंडल है, यहाँ पे सैंतालीस हज़ार आठ सौ अड़तीस, सैंतालीस हज़ार आठ सौ अड़तीस से इसने लो लगाया है, सैंतालीस हज़ार सात सौ, सैंतालीस हज़ार आठ सौ अड़तीस से सैंतालीस हज़ार सात सौ चौंतीस, मतलब आपको सौ पॉइंट की फिर से मूव मिली। ठीक, सौ पॉइंट के मूव मिलने के बाद आपको और कई सारी चीज़ें दिखाता हूँ, समझाता हूँ, आप समझते रहिए, क्योंकि मार्केट को के मूव को पकड़ना इतना आसान होता तो आज हर कोई करोड़पति होता, हर कोई करोड़पति नहीं होता है। देखिए, सीखिए, समझिए और करते रहिए, क्योंकि मेहनत ही करनी पड़ेगी तभी आप इसमें प्रॉफिटेबल बन सकते हैं। अगर ऐसे ही पैसे बनते तो सभी पैसे बनाते ही। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।